दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Excel के एक बहुत ही important ऑप्शन के बारे में, जो है data validation. अब data validation एक ऐसा ऑप्शन है जिसकी मदद से आप सेल पे या रेंज पर एक रिस्ट्रिक्शन या फिर मैं बोलूँ पासवर्ड टाइप लगा सकते हो। कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए ये मोबाइल नंबर का एक रेंज है। अब यहाँ पे जो भी डेटा आप भर रहे हो वो प्रॉपर मोबाइल नंबर ही होना चाहिए। कई बार क्या होता है ना कि हम फटाफट टाइप करें nine seven one six eight two double seven five six हमें डालना है और सिक्स मिस हो गया और मैं यहाँ एंटर कर रहा हूँ, तो आप देखो ये क्या दिखा रहा है, एरर दिखा रहा है कि डेटा एक्सेप्ट नहीं होगा क्योंकि ये पूरे टेन डिजिट्स नहीं है। इसी तरीके से आप नोटिस कर सकते हैं कि यहाँ पे आईडी नंबर है जो कि डिजिट में होने चाहिए। अब मान लो कि अगर मैं यहाँ पे आके ट्वेल्व ए लिख देता हूँ, एंटर करता हूँ, ये एक्सेप्ट नहीं होगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे data validation की मदद से कि यहाँ पे जो हमारे डेटा जहाँ पे फीड होंगे, जो सेल्स हैं, उस पे हमने एक validation लगा दिया, एक रिस्ट्रिक्शन लगा दिया कि इस पे प्रॉपर डेटा ही फीड होना चाहिए। अगर इनवैलिड डेटा फीड करोगे तो क्या होगा, ये आपको एक नोटिफिकेशन देगा कि आपका जो डेटा है वो गलत है और ये एक्सेप्ट नहीं होगा। सो आज की वीडियो में हम सीखेंगे data validation क्या है और ये कैसे काम करता है। तो मेरा नाम है राहुल और शुरू करते हैं आज का टॉपिक। अब सबसे पहले यहाँ पे आ जाते हैं दूसरी शीट पे। तो हमारे पास ये नॉर्मली एक शीट है जहाँ पे मैंने नॉर्मली एक फॉर्मेट क्रिएट किया हुआ है। अब यहाँ पे अभी आप देखो कि मैं लिख रहा हूँ ट्वेल्व ए, एंटर किया, एक्सेप्ट हो रहा है। अब इसको हमें सही करना है तो हम यहाँ पे आते हैं, इस रेंज को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, आना है डेटा टैब में और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है data validation का। तो यहाँ पे हम आएंगे सेटिंग वाले टैब में। यहाँ तीन टैब है, setting, input message, error alert. आपको सेटिंग में आना है और एनी वैल्यू वाले इस एरो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जाना है कस्टम में और हम यहाँ पे एक फॉर्मूला टाइप करेंगे जिसकी मदद से उस सेल में कोई भी अल्फाबेटिक डेटा अगर पुट होता है तो ये हमें नोटिफिकेशन देगा। तो हमने क्या यहाँ पे equal N U M B E R number value bracket start, इस रेंज को सेलेक्ट किया और ब्रैकेट को क्लोज किया, ठीक है, equal number value bracket start range select bracket close press enter. अब यहां देखो अगर मैं लिख रहा हूं वन वन टू एक्सेप्टेड न्यूमेरिक है, अगर मैंने डाला ट्वेल्व ए एंटर not accepted. अब यहाँ पे जो मैसेज है वो कोई प्रॉपर मैसेज नहीं आ रहा, बस ये एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। तो प्रॉपर मैसेज देने के लिए आप दोबारा इसको सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करने के बाद data validation में जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है एरर अलर्ट का, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे टाइटल लिखना है कि एरर क्या है, कि आईडी एरर, और हमने यहाँ पे लिखा please write the ID in numbers only. ये हमने यहाँ पे एक नोटिफिकेशन दे दिया, ओके किया। अब यहाँ पे अगर हम वैलिड डालते हैं, आ गया। अगर हमने डाला यहाँ पे इस तरीके से तो यहाँ पे देखा ID error, please write the ID numbers only. Clear हो गया होगा।
तो यहाँ पे कुछ नाम भी हम यहाँ पे लिख देते हैं, जैसे कि यहाँ पे रोहन, सोहन। अभी लिखने के बाद अब हमें जो रिस्ट्रिक्शन लगाना है वो है एज पे। कहने का मतलब कंपनी ये बोलती है कि जितने भी एम्प्लॉयज हैं उनका age criteria should be 18 to 35 होना चाहिए। तो हमने क्या किया, इस डेटा को सिलेक्ट कर लिया, मतलब रेंज को सिलेक्ट कर लिया, data validation में गए और इस डेटा के लिए सेटिंग वाले ऑप्शन में जाके एनी वैल्यू में जाके आपको यहाँ पे जाना है, होल नंबर पे क्लिक करना है। होल नंबर पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए, वो है 18। मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए, 35। ये करने के बाद आपने किया ओके। अब अगर मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ 19 accepted, 24 accepted, but 36 not accepted. अब अगर कोई भी आप यहाँ पे मैसेज देना चाहते हैं तो उसके लिए डेटा को सेलेक्ट कीजिए, data validation में जाइए और एरर अलर्ट पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे लिखना है एज एरर, मैसेज में दे देंगे please write age between 18 to 35 और यहाँ पे क्या ओके। अब अगर मैं यहाँ पे कोई भी एज लिखूंगा जो कि वैलिड नहीं है इसके हिसाब से, तो age error please write age between 18 to 35। यही चीज अगर आप डेट ऑफ बर्थ में करना चाहते हो, कहने का मतलब कि जैसे 18 साल के हिसाब से क्या होगा, ये हो जाएगा आपका 2002 और 35 के हिसाब से ये हो जाएगा एटीन, आ, 1985। तो हमने डेटा को सेलेक्ट कर लिया, data validation में गए और यहाँ पे सेटिंग में जाके इस मेन्यू में चलते हैं और डेट पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आप स्टार्ट डेट में जाओ और यहाँ जाने के बाद हमने डाला जीरो एक जीरो एक नाइनटीन एटी फाइव और यहाँ हमने डाला जीरो एक जीरो एक टू थाउजेंड टू, ओके। अब कोई भी अगर वैलिड हमने डाला यहाँ पे, जैसे 19 साल है तो हमने डाला जीरो एक जीरो पाँच और हमने डाल दिया यहाँ पे 2001, एक्सेप्ट हो जाएगा। लेकिन अगर 17 के लिए डाला हमने तो हमने डाला जीरो पाँच जीरो चार और 2003, नॉट एक्सेप्टेड। जो मैसेज देना चाहते हैं आप वहां जाके दे सकते हैं। अब यहाँ बात करते हैं मोबाइल नंबर के लिए, तो डेटा आप फिल कर लेना, खामखा हमारा टाइम वेस्ट होगा। तो यहाँ पे ये चीजें हम कर लेते हैं। करने के बाद आते हैं मोबाइल नंबर पे। अब मोबाइल नंबर के लिए क्या करना है कि नॉर्मली यहाँ पे हमें लगानी एक लेंथ, कि जो लेंथ है वो सिर्फ 10 होनी चाहिए, मतलब जो हम नंबर लिखेंगे उसकी लेंथ कितनी है, 10, 10 डिजिट होनी चाहिए। तो आपको डेटा को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद हमें जाना है data validation में और यहाँ पे एनी वैल्यू पे क्लिक करके एक ऑप्शन मिलता है text length का। अब यहाँ पे मिनिमम भी हमने डाला 10 कि मिनिमम भी 10 ही नंबर चाहिए और मैक्सिमम भी 10 ही नंबर चाहिए। ओके किया। अब अगर कोई भी नंबर हमने डाला यहाँ पे double nine double nine triple two three one six, accept हो गया। लेकिन मैं लिखूँ 854 वगैरह वगैरह और एंटर, नॉट एक्सेप्टेड। मैसेज जो भी आपको देना है वो आप वहां पे जाके दे सकते हैं।
सो, ये था हमारा data validation ऑप्शन, जो कि आपको एक ऑप्शन ऐसा देता है जिसकी मदद से आप अपने सेल को वैलिडेट कर सकते हो कि किस तरीके का डेटा वो एक्सेप्ट करेगा और कैसा डेटा वो रिजेक्ट करेगा। अब इसी data validation की मदद से हम ड्रॉप डाउन मेन्यू भी बना सकते हैं, डिपेंडेंट ड्रॉप डाउन मेन्यू भी बना सकते हैं, जो कि हम आने वाली वीडियोस में सीखेंगे। सो, आशा करता हूँ ये वाली वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर करना और साथ ही एक कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर देना। Thank you.